नमस्कार जहिंद, All Exam Guide Guru का YouTube चनल आप सभी दिख रहे हैं, मेरा नाम है सुजीत पांडी यहाँ पर आपके लिए पिछे 30 साल से बार-बार एक्जाम में पूछे गए प्रशने लिकर आगे हैं सभी कॉशन बहुत इंपोर्टेंट है करते हैं विडियो को स्टाट पहला कॉशन है पैठन जल विद्धुत परियोजना या Hydro Electric Project यह किस नदी पर है पैठन जल विद्धुत परियोजना किस नदी पर है बार-बार रिपीट हुआ कॉशन बार-बार पूछा गया कॉशन यहाँ पर आईट आंसर हो जाएगा आपका यह है आपका option number B गोदावरी नदी पर है option number B यहाँ पर आईट आंसर हो जाएगा पैठन जल विद्धुत परियोजना के लिए गोदावरी नदी पर इस्थित है पढ़ते हैं अगले कॉशन की तरफ पूछा गया आपसे निम्द लेकित में से किस वर्ष को भारत के जन सांखे की इतिहास में ब्रहद विभाजन का वर्ष कहा जाता है तो जन सांखे की इतिहास में ब्रहद विभाजन का वर्ष यहाँ पर आपको जो option दी गए हैं आजादी के पहले 1921 का जो वर्ष था इसको ब्रहद विभाजन का वर्ष कहा जाता था option number यहाँ पर आपका C 1921 का वर्ष को जन सांखे की इतिहास में ब्रहद विभाजन का वर्ष कहा जाता है अगला question देखिए अगले question क्या पूछा गया है नीलगिरी पहाडियों के दक्षणी चोर पर इस्ते दर्रे को क्या कहा जाता है नीलगिरी पहाडियों पर दक्षणी चोर पर इस्ते जो दर्रा है वो है आपका उस दर्रे को कहा जाता है आपका क्या पलककड की खाई option number C, पलककड की खाई कहा जाता है option number C, पलककड की खाई right answer हो जाएगा इसे प्रश्ण के लिए अगला question देखिए, पूचा गया इसमें कि pedology किसका विज्ञान है pedology किसका विज्ञान है यहाँ पर आपको जो option दिएगा है right answer क्या हो जाएगा pedology के लिए यहाँ पर आपको जो option देगा है pedology के लिए right answer है आपका option number B मिट्टी के विज्ञान को pedology कहा जाता है option number B, मिट्टी के विज्ञान को pedology कहा जाता है परते हैं अगले प्रश्ण पर पूचा गया है इसमें आपसे, अगले question में देखिए क्या यहाँ पर मिट्टी का विज्ञान टिक लगा दीजिएगा अगला question आपकी screen पर रहा ये पूचा गया है कि नमलकित में से कौन सा राज नेपाल के साथ अपनी सीमा साजा नहीं करता नेपाल से touch नहीं है यहाँ पर आपको जो option देगा है राइट आंसर क्या हो जाएगा तो नेपाल से आपका touch नहीं है जो option दिएगा है राज्यों के नाम दिएगा है उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चे, मंगाल और असम में से असम राज नेपाल से touch नहीं है option बड़ी असम राज नेपाल से touch नहीं है राइट आंसर हो जाएगा असम राज option बड़ी यहाँ पर राइट आंसर है अगला question देखिए पूछा गया है इसमें आपसे निमनलकित में से कौन सा वायू मंडल का निमनितम इस्तर है सबसे नीचे कौन सा मंडल है तो वायू मंडल में सबसे नीचे आपका जो मंडल आता है यहाँ पर आपको जो option दिएगा है right answer हो जाएगा सबसे नीचे आता है आपका छोब मंडल प्रोपोईस्पियर या छोब मंडल option नमबर यहाँ पर right answer है प्रोपोईस्पियर या छोब मंडल मतलब GI tag मिला था geographical indication tag मिला था कहाँ पर famous है कहाँ पर मिला था कंदमाल हंदी को GI tag तो right answer हो जाएगा कंदमाल हंदी को ओडीसा राजी के लिए GI tag मिला है option number आपका C right answer हो जाएगा ओडीसा राजी के लिए कंदमाल हंदी को GI tag मिला है option number C यहां पर प्रश्ण के लिए फिलकुल सही आंसर हो जाएगा बढ़नें अगले कॉश्चन की तरफ यह रहा आपका, अगला प्रश्ण आपकी स्क्रिंब पर पूँचा गया है कि दाल चीनी मसाला मूलतक कहां का है, मूलतक कहां से दाल चीनी मसाला आया है, किस देश से सम्मनत है दाल चीनी मसाला तो या रखना दाल चीनी मसाला मूलता हमारे पड़ोसी देश श्री लंका का है option number C श्री लंका में मूलता दाल चीनी मसाला होता है option number C श्री लंका right answer हो जाएगा प्रश्णे के लिए अगला question पूछा गया आपसे देखिए क्या पूछा गया अगले question में कि क्या एक हतियो पैगोडा कहां इससे थे बताइगी क्या एक हतियो पैगोडा ये किस देश में है बहुत famous है किस देश में है क्या एक हतियो पैगोडा यहाँ पर आपको जो option दिएगा है हमारे पड़ोस सी देशे यहां पर क्या एक हती यो पैगोडा है बहुत फेमस है ऑप्शन नबर यहां पर राइट आंसर पड़ते हैं अगले कॉशन पर पूछा गया आपसे अगले कॉशन में क्या देखिए पूछा गया है कि निमलखित मैं से कौन सा समुद्रतट गोवा में है इनमें से कौन सा समुद्रतट गोवा में है जो की बहुत फेमस है यहां पर आपको जो ऑप्शन देगा है राइट आंसर क्या हो जाएगा तो राइट आंसर आपका पालो लिम समुद्रत गोवा में है और बहुत फेमस है पालो लिम समुद् कोशन है। ये कोशन आप जिसे एक्जाम की तयारी कर रहे उसमें आ सकते हैं। और हमने ब works और GS आता है, science आती है, GK आता है हर exam में, आपके लिए हमने 10,000 GK के MCQ question तयार की हैं, कितने एक नहीं, दो नहीं, 10,000 question और ये 10,000 question आपको 300 रुपए की PDF पड़ेगी, PDF बना ली गई है, सभी को PDF WhatsApp पर मिल जाएगी, आप में से सब लोग WhatsApp चलाते हो, WhatsApp पर PDF भेज दी जाएगी, 300 रुपए की PDF है, फॉन पर Google पर Paytm के माध्यम से payment कर सकते हो, जो हमारे शेनल पर सुरू से जुरा है, उसके लिए भी, और जो नया पहली बारा है, उसको मिल जाएगी, कितने caution मिलेंगी, 10,000 question, रट लोगे ना, तो GKGS महा strong हो जाएगी हर subject में, जिसको भी PDF चाहिए, अलक नंदा और मंदाकनी का संगम कौन सा है, बताइए, अलक नंदा और मंदाकनी का संगम कौन सा है, यहाँ पर आपको जो option देगा है, right answer क्या है, option number D, या रखेगा, रुद्र प्रयाग, अलक नंदा और मंदाकनी का संगम है, रुद्र प्रयाग, option number यहाँ पर आपका D, right और आवा नामक सहायक नदियां हैं ये सभी सहायक नदियां किस नदी की हैं राइट आंसर क्या हो जाएगा तो राइट आंसर आपका दिबांग नदी की हैं तो दिबांग नदी मतलब ब्रह्मपुत्र जाकि ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी है तो या रखना दिबांग नदी कि ये सभी सायक नदी है जदी ब्रह्मपुत्र आए तो ब्रह्मपुत्र भी लगा सकते हो अप्शन बसी यहां पर दिमांग नदी राइट आंसर हो जाएगा प्रशन के लिए अगला कोशन ये रहाब की स्क्रीन पर पूचा गया है अगले कोशन में आपसे किस खोज करता ने 2499 में भारत के लिए समुद्री मार्क की खोज की थी 1490 में कौन सा खोज करता था जिसने भारत के लिए समुद्री मार्क की खोज की थी राइट आंसर आप सभी को पता होगा वासकोडी गामा पुर्टगाली नागरिक था अप्शन अमबर डी अच्छा कमेंट करके बताओ कि वासकोडी गामा कहां पर आया था भारत में सबसे पहले वासकोडी गामा कहां पर आया था comment box में comment करके बताईए वास कोडी कामा सबसे पहले भारत में कहां पर आया था किस जगा पर आया था comment करके बताईए अगला question देखो पूचा क्या इस्थल मंडल, जल मंडर और वायू मंडल के बीच संपन का संकीन छेत्र जहां प्राक्रितिक वनस्पती और वनस्जीव मौझूद है क्या कहलाता है इस्थल मंडल, जल मंडल और वायू मंडल के बीच संपर्क का संकीन छेत्र राइट आंसर क्या हो जाएगा तो ये सभी मिलाके बनते हैं जेव मंडल क्या बनता है जेव मंडल, इस्थल मंडल, वायू मंडल और आपका जल मंडल को मिलाकर बनता है वायू मंडल, जेव मंडल ऑप्शन बसी यहाँ पर जेव मंडल राइट आंसर हो जाएगा अगला कॉशन देखिए पूचा क्या है किस राज्य में पूरवजों की पूजा से संबनित तेवहार मी दम मी फी मनाय जाता है मी दम मी फी कहाँ पर मनाय जाता है मी दम मी फी पूरवजों की पूजा से संबनित तेवहार है किस राज्य में मनाय जाता है तो मीदम्मीफी बनाए जाता है आपका असम राज्य में असम राज्य का प्रसित तेवहार है मीदम्मीफी option number यहां पर C असम राज्य राइट आंसर हो जाएगा मीदम्मीफी के लिए असम राज्य अगला प्रश्ण यह रहाई स्क्रीन पर अगले कॉशन पूछागे आपसे कि लेशल पतु किस भारती राज्य का लोक नरत्य है बताईए लेशल पतु किस भारती राज्य का लोक नरत्य है यहां पर आपको जो ऑप्शन देगा है राइट आंसर क्या है लेशल पतु के लिए तो लेशल पतु आपका यहाँ पर आपको जो अप्शन दे गए है राइट आंसर हो जाएगा नागा लेंड का एक लोक नरत्य है option number आपका B नागा लेंड का लोक नरत्य है नलेशल पतू option number B यहाँ पर आईट आंसर हो जाएगा नागा लेंड पढ़ते हैं अगले प्रशन की तरफ यह रहा आपकी स्क्रीन पर आपका अगला कॉशन पूछा गया है कि तापमान परिवतन तो शार क्रिया पादपों जन्तूओं तथा मानवी गतिविदियों के कारण पुली चटानों का विगटन और अपचय क्या कहलाता है चटान जो घिस जाती हैं अपचय होता है क्या कहलाता है तो इसको क्या कहा जाएगा इसको कहा जाता है अपच्छायन या रखना option number C चट्टानों का हो जाता है अपच्छायन किसके कारण ताप मान में परिवात्तन के कारण तो शार क्रियाओं के कारण पादपों जन्तूं मान गतिविधियों तथा खुली चट्टानों के विक्टन के कारण अपच्छायन हो जाता है चट्टानों का option number यहाँ पर C किस कनिच को जाना जाता है राइट आनसर क्या हो जाएका बरीड शन्साइन किसको कहा जाता है राइट आंसर आपका आपकर पोचे हैं प्रतवी की बाहरी परत जो आरहा पहेलियों की तरह एक साथ विन्यास प्लेटों से बनी हुई है प्रत्वी की बाहरी परत कौन सी यह बताओ यहाँ पर आपको जो operators लटे गाये है राइड अंसर क्या है तो यहाँ पर जो अиче आपको लिए गए है राइड अंसर हो जाएगा इस्थल मंडल प्रत्वी की बाहरी परत है आपकी लिटो स्पीयर या फिर स्थल मंडल, option नमबर यहां पर आपका भी जिस पर हम लोग रहते हैं, option नमबर भी स्थल मंडल या लितोस्पियर right answer हो जाएगा अगला question देखिए क्या पूछा गया है, पूछा गया किस खनिच को मूर्खों का सोना भी कहा जाता बताईए राइट answer हो जाएगा आपका पाई राइट, option नमबर या पाई राइट को मूर्खों का सोना भी कहा जाता है परतियां अगले caution की तरफ यह आपका अगला question पूछा गया, क्या इसमें? पूछा गया कि अलास्का और उत्तरी कनाडा जैसे धुवी छोत्रों में जब आकाष में चमकीरे рंग प्रदर्शित होते हैं तो उस भौतिक प्रतिखटना को क्या कहा जाता है? रात में आपका आकाश रंग बेरंगी दिखाई देता है अलग-अलग कलर के रंग चमकते हुए प्रतीत होते हैं इस घटना को क्या कहा जाता है तो हिंदी में कहा जाता है सुमेरू जोती option number A सुमेरू जोती right answer हो जाएगा सुमेरू जोती option number A यहाँ पर right answer यहाँ पर आपको जो option देगा है right answer क्या हो जाएगा हिम 3-2 के लिए तो हैमिस नेशनल पार्क हिम 3-2 का निवासस्थान लद्दाक में है आपका option number C लद्दाक right answer हो जाएगा इस प्रश्णे के लिए लद्दाक में हैं हैमिस नेशनल पार्क option number C लद्दाक यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा अगला कॉशन देखो अगले प्रश्ण में आपसे क्या पूछा गया है सूर्य प्रत्वी को किस माध्यम द्वारा उश्मा देता है सूर्य प्रत्वी को किस माध्यम के द्वारा उश्मा देता है राइट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर आप कुछ उप्षिन देगा है सूर्य जो है प्रत्वी को राइट आंसर हो जाएगा विकरण के द्वारा उचमा देता है उप्षिन नमबर A विकरण की पद्दती के द्वारा सूर से हमें उश्म प्राप्त होती है प्रत्वी को उश्म प्राप्त होती है विकरण की पदती option नमबर यहाँ पर right answer हो जाएगा प्रश्ण के लिए अगला question देखिए क्या पूचा गया है पूचा गया अगले question में जादू गोड़ा किसके लिए प्रसिद्ध है या जाना जाता है बताईए जादू गोड़ा की खाने किसके लिए जाना जाती है यहाँ पर आप कुछ option दिएगा है right answer क्या हो जाएगा बहुत important question है most IMP very IMP टिक लगा लो right answer हो जाएगा uranium के भंडार के लिए option number B जादू गोड़ा को जाना जाता है यह uranium के भंडार के लिए option number यहाँ पर आपका B right answer हो जाएगा uranium का भंडार अगला question देखो क्या पूचा गया है पूचा गया आप से इन अमलिकित में से कौन सी जंजाती सिक्क्यम की है बताओ सिक्क्यम की जंजाती यहाँ पर आपको जो option देगा है कौन सी है बहुत famous question है बहुत famous जंजाती है एक्जाम में कई बार पूछा गया कौशन है राइट आंसर क्या होजाएगा भोटिया जन जाती यह सिक्क्यम की एक जन जाती है option number D यहाँ पर भोटिया जन जाती राइट आंसर होजाएगा सिक्क्यम के लिए option number D पढ़ते हैं अगले कौशन की तरप पूछा गाया क्या? फेमस प्रसिद्ध है Option नमबर यहाँपर आपका C राइट आंसर हो जाएगा अरू, रांचल, प्रदेश अगला गौशन देखो अगले गौशन में आपसे पूछा गया है क्या निम्नलकित में से कौन सी स्रणी हिमाले के अनुदर दिविस्तार में इसकी तीन समान अंतन स्रणीयों में से एक नहीं है हिमाद्री शिवालिक और हिमाचल है हिमाचल नाम की स्रेणी नहीं है उप्शन नमबर भी यहाँ पर हिमशिखा राइट आंसर है प्रशन के लिए बढ़ते एंगले कॉशन की तरफ यह आपकी स्क्रीन पर अगला कॉशन पूछा गया कि मड़ाई त्योहार किसी राज्य में मनाया जाता है बताइए मड़ाई उत्सो या मड़ाई त्योहार इनमें से किसी राज्य में मनाया जाता है यहाँ पर आपको जो ऑप्शन देगा है राइट आंसर क्या हो जाएगा मड़ाई के लिए तो मड़ई उत्सव या मड़ई तेवहार ये आपका 36 गड़ में मनाया जाता है मड़ई उत्सव या मड़ई तेवहार 36 गड़ में मनाया जाता है यहाँ पर आपका option number राइट answer हो जाएगा अब भी 36 गड़ में मनाया जाता है मड़ई उत्सव या मडई तेवहार अगला कॉच्शन देखिये यह आपकी स्क्रीन पर पूचा गया एकि विश्यो ओजोन दिवस प्रती वर्ष सितंबर में कम मनाया जाता है कितने सितंबर को ओजोन दिवस मनाया जाता है यहाँ पर आपको जो ऑफ्शन देगा है राइट अनसर क्या है राइट आंसर हो जाएगा आपका 16 सितंबर, option number A, 16 सितंबर को ओजोन दिवस मनाया जाता है option number A, 16 सितंबर, राइट आंसर हो जाएगा ओजोन दिवस के लिए अगला option देखिए, यह आपकी स्क्रीन पर पूछा गया क्या, एक तारे के जीवन चक्र में निहारी का चरण किसको संदर्वित करता है पताईए क्या हो जाएगा, तो जब तारे के जीवन चक्र में निहारी का चरण किसको संदर्वित करता है, पताईए क्या हो जाएगा तो जब तारा निहारी का चरण में पहुंचता है, तो धूल और हाइडरोजन के बादल में बदल जाता है धूल और हाइडोजन के बादल में बदल जाता है option number A निहारी का चड़न में तारा धूल और हाइडोजन के बादल में बदल जाता है option number A यहाँ पर right answer हो जाएगा अगला question पूछा गया आप से क्या कि निम्नलिखित मैंसे कौन सा उद्योग भारत के आठ महत्पून उद्योग में शामिल नहीं है इसमें से कोई एक उद्योग है जो भारत के आठ महत्पून उद्योग में शामिल नहीं है कौन सा उद्योग है तो या रखना कपास उद्योग महत्पून आठ उद्योगों में सामिल नहीं है बागी प्राक्तिक गैस उर्वरक और इस्पात ये प्रमुक आठ उद्योग में सामिल है कपास उद्योग प्रमुक आठ उद्योगों में शामिल नहीं है अगला कॉशन पूचा गया आपसे क्या देखिए अगला कॉशन पूछा गया आपसे अधा शेल मतलब बातोलित के द्वारा निर्मित भू आकरतियां कौन सी हैं बताईए राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रशनी के लिए यहां पर आप कुछ ऑप्शन देगा है राइट आंसर क्या है तो जुआला मुकी गती विदियों के द्वारा आपका बातोलित या अधा शेल की आकरति निर्मित होती है कौन सा बंदरगा है जो गुजरात में नहीं है सिक का बंदरगा है ओखा भी है मुंदरा भी है दिगी बंदरगा ऑप्शन नमबर ए दिगी बंदरगा ये गुजरात का बंदरगा नहीं है बाकी सिक्का बंदरगा बहुत फेमस है ओखा बंदरगा भी फेमस है और मुंदरा मुंदरा बंदरगा भी आपका बहुत फेमस है जो की गुजरात राजिमे है ऑप्शन नमबर ए यहाँ पर right answer है अगला question देखो पूछा गया अगले question में आपसे क्या पूछा गया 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 से कौन सा ग्रह गैसी है या जोवियन ग्रह नहीं है गैसी है या जोवियन ग्रह नहीं है कौन सा ग्रह है जो की गैसी है या जोवियन ग्रह नहीं है तो शनी ग्रह भी गैसी ग्रह है, ब्रहसपती भी और अरुन भी, मंगल ग्रह गैसी या जोवियन ग्रह नहीं है, option number यहाँ पर आपका भी मंगल ग्रह राइट आंसर हो जाएगा, मंगल ग्रह गैसी या जोवियन ग्रह की स्रेडी में नहीं आता है, अगला question देखो क्या की साहिक नदी है, तो यहाँ पर आपको जो option देगा, इन में से कावेरी नदी की साहिक नदी है, कावेनी नदी, option number आपका ए राइट आंसर हो जाएगा, अगला प्रश्ण आप से पूचा गया, देखी क्या, पूचा गया है कि भारत के किस राजिको, भारत की रोटी की टो तो यहाँ रखना भारत के पंजाब राजिको रोटी की टोकरी का प्रसिद्ध नाम दिया गया है, option number यहाँ पर आपका D right answer हो जाएगा, पंजाब राजिको भारत की रोटी की टोकरी का लोकपुरिय नाम दिया गया है, option number D यहाँ पर right answer हो जाएगा, अगला question पूचा गया तो यहाँ पर आपको जो option दिए गए पूछा गया आपसे क्या पूछा गया कि भारत में बंदर्गाह आधारित विकास को बढ़ावा देने के उद्देश से आधार भूत सनरचना विकास परियोजना को क्या नाम दिया गया है तो भारत में बंदारगाह आधारित विकास को बढ़ावा देने के लिए आधारभूत परियोजना उसको सागर माला नाम दिया गया है option number A, सागर माला नाम दिया गया है option number A, यहाँ पर सागर माला right answer हो जाएगा सागर माला अगला question देखिए क्या पूछा गया है पूछा गया है आपसे की corundum किसका ask है बताइए corundum इनमें से किसका ask है यहाँ पर आपको जो option दियेगा है right answer क्या हो जाएगा corundum के लिए corundum जो है किसका ask है right answer क्या है तो यहाँ पर आपको जो option दिएगा है, right answer हो जाएगा Corundum जो आपका है, यह आपका Aluminium का ask है, option बड़ी Corundum Aluminium का ask है, option बड़ी Aluminium यहाँ पर right answer है प्रश्ण के लिए पढ़ते हैं अगले caution की रफ, अगले caution में आपसे क्या पूछा क्या देखिए तो पूछा गया अगले caution में, कि सूर्मा नदी जिसे बराक नदी के नाम से भी जाना जाता है कहां से निकलती है बताओ, सूर्मा नदी जिसे बराक नदी के नाम से भी जाना जाता है यहाँ पर आपको जो option देगा है कहां से निकलती है सूर मनदी बताईए राइट आंसर क्या है तो राइट आंसर है मनीपुर की पहाड़ियों से निकलती है सूर मनदी option number A मनीपुर की पहाड़ियों से निकलती है सूर मनदी option number आपका A right answer हो जाएगा मनीपुर की पहाड़ियों से अगला प्रशन देखिए कि आप पूछा गया के लिए question में पूछा गया कि निम्रलकित में से किसका अक्षांस नई दिल्ली के अक्षांस के एक डिग्री भीतर है यहाँ पर किसका अक्षांस नई दिल्ली के अक्षांस के एक डिग्री भीतर होगा तो यहार रखना एवरेष्ट परवत का जो आक्षांस है नेजिली के आक्षांस के एक डिगरी भीतर है option number यहां पर A एवरेष्ट परवत राइट आंसर हो जाएगा प्रश्ण के लिए किसके दौरान बेली के मनकों को देखा गया था बताईए विएकिससर में ब्रह्मपुत नदी अपने पश्यमकी ओर से कटके दक्षन में बांगला देश में प्रविश्श करती आशाzen का एक सहर Deutsch दुबरी जहां से बांगलादेश कर जाती है और भारत ब्रह्मपुत्र कर जाती है और बांगलादेश में प्रवेश कर जाती है ब्रह्मपुत्र नदी option number C यहां पर right answer हो जाएगा यह हो गया आज का वीडियो कौशन कैसे लगए वीडियो कैसे लगा हमें कमेंट करके जरूर बताईएगा हम मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में आपको अपने ख्याल रखिए हमारे शनल पर और भी आपको बहुत सारे असरे वीडियो मिल जाए जाएगा मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में अपने ख्याल कि आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों आपको दिन शुभू जय हिंद जय भारत